हाई मैं हूँ योशु मायापुरी टीवी एंड वेब सीरीज बुलिटिन में आपका स्वागत है बिग बॉस के ये कंटेस्टन पहुँचे टॉप फिफ्टी सेक्सियस्ट एशिन मेन की लिस्ट में आसिम की बिग बॉस जोर्नी काफी रिमार्किबल रही है और आसिम को लाइम लाइट में लेकर आई है आसिम को सोशल मीडिया पर उनके फैंस का काफी सपोर्ट भी मिला है और अब आसिम को एक और मुकाम हासल होते देखा गया आसिम को 50 Sexiest Asian Men की लिस्ट में पहुचते 24th रांग पे देखा गया इस लिस्ट को टॉप किया है रितिक रौशन ने आसिम के लिए as a newcomer ये एक huge achievement है नागिन के blockbuster episode में नजर आएंगे sizzling performances नागिन 4 जल्दी honor होने वाला है पर उससे पहले 8th December को नागिन का एक blockbuster episode आएगा जिसमें अब तक की नागिन की पूरी star cast को देखा गया इन सभी actors की performances की pictures सामने आई सभी को इस नागिन reunion पर मस्ती करते देखा जा सकता है Tara from Sitara में नजर आएंगे इजास खान शो में रादिखा dancer no.1 से eliminate हो चुकी है और अब Tara as wildcard contestant शो में हिस्सा बनेंगी इसी के साथ entry होगी एक और judge की जिसका रोल इजास खान प्ले करेंगे इजास के character का नाम होगा शत्रू जिसकी वज़े से Tara के father सचिन का dance career खतम हुआ था इस new entry के साथ past के कई रास खुलेंगे ये देखना काफी interesting होगा कि शत्रू की वज़े से Tara की dance journey पर क्या असर पड़ेगा ये जादू है जिनका पहुचा TRP no.1 position पर continuously grow करते करते ये जादू है जिनका पहुचा no.1 पर कारा reunion के बाद ये रुष्टा क्या कहलाता है पहुचा no.2 पर no.3 पर रहा कुंडली भागया तारक महता का उल्टा चश्पा पहुचा no.4 पर और no.5 पर अपनी जगा बनाई छोटी सरदार्नी ने बिग बॉस के एक्स कंटेस्टन्स ने घर में हो रही लड़ाई के खिलाँ उठाई आवाज सिधात शुकला और आसिम के बीच लड़ाई देखने को मिलती है सिधात शुकला और आसिम को हाता पाई के लिए भी वॉन किया जा चुका है और अब एक बार फिर सिधार्ट ने आसिम को धक्का मारा जिस पर बिग बॉस ने सिर्फ उन्हें नॉमिनेट किया पर एक्स कंटेस्टेंस गौहर खान और गौतम गुलाटी बिग बॉस में हुए वाइलिंस के खिलाफ हैं उनका मानना ये है कि ऐसा पहले कभी नहीं हुआ टीवी एन वेब सीरीज बुलिटिन में इतना ही बागी अपडेट्स के लिए देखते रहिए मायापूरी कार्ट